सबको मेरा दिल से नमस्कार। जगत कि रचना का और एक एपिसोड में मैं आपको स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है उत्पत्ति आठ का एक से तीन। एक पद में लिखा गया है कि जहाज के अंदर जितने भी प्राणी थे, परमेश्वर ने उन सबको याद किया। याद किया इस शब्द का मतलब ये नहीं है कि परमेश्वर ने भूल गया था। याद किया का मतलब है परमेश्वर ने फैसला किया। वो क्या है? परमेश्वर ने जल को सुखाने के लिए इच्छा प्रकाश किया, क्योंकि परमेश्वर की योजना पूरी हो चुकी थी। तो जल को सुखाने के लिए परमेश्वर ने हवा को भेजा। इससे पता चलता है कि अपने सृष्टि के प्रति परमेश्वर का एक जिम्मेदारी है, ऐसे कि हमारे लिए भी परमेश्वर ने आपके लिए और मेरे लिए चिंता करता है। उसी के बाद क्या हुआ? दो पद में लिखा गया है, बढ़ने वाला जल और आकाश का दरवाजा बंद हो गया। दरवाजा का मतलब हमारा घर का दरवाजा जैसा नहीं है। दरवाजा का मतलब है परमेश्वर की आज्ञा के द्वारा स्थित एक ना दिखने वाला चीज है। जब परमेश्वर ने आदेश करेगा बारिश होगा तो बारिश होगा। जब परमेश्वर ने आदेश करेगा कि बारिश बंद हो जाएगा तो बंद हो जाएगा। दरवाजा का मतलब यही है। तीन पद में लिखा गया है, जल की मात्रा कम होने के लिए एक सौ पचास दिन लगा था। एक चीज को ध्यान दीजिए, पानी, हवा, समुद्र ये सब परमेश्वर की आदेश को पालन करते हैं, लेकिन इंसान नहीं करता। परमेश्वर के वचन को ऐसे सुनने के लिए इसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे और एक एपिसोड में। धन्यवाद।